This is Manju Kumari and welcome to beginning for learning. तो इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि अगर आपने मान लीजिए पूरा साल कोई स्टडी नहीं की है और लास्ट में अब आपके एग्ज़ाम आने वाले हैं, तो कुछ ही टाइम में आप किस तरह से जो है वो अपने एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हो, किस तरह से आप जो है वो उसको रिटर्न जो theories होती है उसमें किस तरह से आप अच्छे से परफॉर्म कर सकते हो। जैसे कि ये आपको यहाँ स्क्रीन पर सिलेबस दिख रहा है, ये b.a. का सिलेबस है सिक्स सेमेस्टर का, यानी लास्ट सेमेस्टर का। तो पूजा जी ने मुझसे रिक्वेस्ट की थी, उन्होंने पूछा था मुझसे कि किस तरह से वो लास्ट में तैयारी करें, क्योंकि अ, शायद उन्होंने उतनी स्टडी <laughs> नहीं की होगी। तो आज हम लोग इसमें जानेंगे। अब जैसे कि अभी हमारा सिलेबस, सिलेबस जो होता है b.a. का, तो उसमें ये होता है कि आपको यूनिट वाइज दिया गया होता है, ठीक है। तो जैसे कि अगर हम लोग b.a. की बात करें तो ये लास्ट सेमेस्टर का है, इसमें चार यूनिट होते हैं मेनली। तो जो पेपर है उसमें भी यूनिट के अकॉर्डिंग ही क्वेश्चन आते हैं। शॉर्ट क्वेश्चंस आपको सारे यूनिट में से देखने को मिलेंगे, पर लॉन्ग क्वेश्चन जो आते हैं वो आ, हर यूनिट से दो लॉन्ग क्वेश्चन आते हैं, जिसमें से आपको जो है वो कोई एक क्वेश्चन ही अटेम्प्ट करना होता है, ठीक है। तो जैसे आपका पेपर में आएगा तो यूनिट एक से जो है वो आपका कोई दो क्वेश्चन आएँगे, तो एक क्वेश्चन तो आपका ये जो आपका यूनिट, यूनिट पहले में जो पहला क्वेश्चन है यहाँ से बन जाएगा, दूसरा क्वेश्चन आपका जो है वो नीचे वाले पोर्शन से बनेगा। तो ये तो डिसाइडेड होता है कि हमारा क्वेश्चन पेपर ऐसे ही आता है। तो आपने क्या करना है, अगर आपके यूनिट में दो चैप्टर दिए हैं तो आपने सिर्फ उसमें से एक चैप्टर जो है वो तैयार कर लेना है, एक छोड़ देना है, क्योंकि जब आपको यहाँ लॉन्ग क्वेश्चन आएगा तो दोनों में से एक ऊपर वाले में से क्वेश्चन आने वाला है, एक नीचे से क्वेश्चन आने वाला है, जो नीचे आपको चैप्टर दिया है। तो आपको क्या करना है कि आपको जब पता ही है कि दो क्वेश्चन आने वाले हैं तो एक पहले वाले में से आएगा ही है, तो पहला वाला जो चैप्टर है ये जितना भी दिया है, जैसे meaning है, नेचर है, स्कोप ऑफ international politics है, ये आपको पूरा तैयार कर लेना है, ठीक है। तैयार करने के लिए आपको क्या करना है कि ज़्यादा कुछ डीपली नहीं करना है, आप ओवरऑल पढ़ सकते हो। इस टॉपिक पे वैसे मैंने वीडियो भी बना रखी है, आप मेरे चैनल पे भी वीडियो सुन सकते हो। सुन के कई लोगों को सुन के बहुत अच्छे से एकदम याद हो जाता है। आपको इस चीज़ को समझना है। तो दो चैप्टर दिए हैं तो आपको उसमें से एक चैप्टर कर लेना है, एक छोड़ देना है। तो अब जैसे अगला यूनिट है सेकंड यूनिट, इसमें से भी आपको ऐसे ही करना है। अगर तीन चैप्टर दिए हैं तो कोई आप इसमें से दो चैप्टर कर लो जो आपको लगता है कि जिसमें कम मटेरियल दिया है, कम कंटेंट दिया है जिस चैप्टर में, तो आप क्या करो कि वो दो चैप्टर कर लो और एक जो आपको लग रहा है लॉन्ग है वो छोड़ दो। जैसे कि इसमें तीसरा चैप्टर है कलेक्टिव सिक्योरिटी, तो ये थोड़ा लंबा लग रहा है आपको, पता बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं इसमें, तो इस चैप्टर को आप छोड़ दो। पहले दो जो चैप्टर हैं उन दोनों को आप कर लो, एक छोड़ दो आप। तो बस ये वाले चैप्टर्स भी अगर आपको देखना है तो आप मेरे चैनल पर देख सकते हो। National power, balance of power, ये सब कुछ मैंने अपने चैनल पे वीडियोस डाल रखे हैं। तो पूजा जी आप मेरे चैनल पे आके भी देख सकते हो इस चीज़ को। और बाकी अगर आपको बुक से अच्छा लग रहा है तो वहाँ से आप रीड कर लीजिए।
ऐसे ही आपको थर्ड यूनिट में करना है कि अगर दो चैप्टर हैं तो जो आपको सही लग रहा है, आपको लग रहा है कि ये आपने पहले पढ़ा है या आपको उससे रिलेटेड थोड़ा कंटेंट पहले से ही पता है, उस चैप्टर को सिलेक्ट करें। जैसे कि इसमें कोल्ड वॉर है, पोस्ट कोल्ड वॉर है, बाईपोलर, यूनिपोलर, जो आपको सही लगे वो आप कोई भी एक चैप्टर जो है वो कर सकते हो। वैसे ही आपको फोर्थ यूनिट में करना है कि एक चैप्टर इसमें से कर लो। तो ये है कि आपका पता है कि बीए में जो लॉन्ग क्वेश्चंस हैं, जैसे कि वो तो डिपेंड करता है अलग अलग कोर्स में अलग अलग मार्क्स के आते हैं, पर हर यूनिट से दो क्वेश्चन आने ही होते हैं। तो आपको उस अकॉर्डिंग अगर दो चैप्टर दिए हैं तो कोई एक चैप्टर कर लो, एक छोड़ दो। अगर तीन चैप्टर दिए हैं तो कोई दो चैप्टर कर लो, एक छोड़ दो। तो ये जैसे आप पूजा जी ने मुझसे पूछा था कि वो बीए का लास्ट ईयर का पूछ रहे थे, तो ये लास्ट ईयर का सिलेबस ये ये तो बहुत ही आसान है। दो दो चैप्टर दिए हैं, एक एक चैप्टर कर लीजिए बस। तीसरे यूनिट में जो है आपको तीन चैप्टर हैं, उसमें से दो करने पड़ेंगे। और ये सारे आपको मेरे चैनल पे मिल जाएंगे, मैंने सारे बना रखे हैं वीडियोस, तो आप वहाँ से भी देख सकते हो। तो ये है कि बहुत ही आसान हो जाता है इससे। शॉर्ट क्वेश्चंस में ये है कि आपके जो जो आपने चैप्टर किए वो तो आप अटैम्प्ट कर सकते हो, जो आपने चैप्टर नहीं किए वहाँ आपको छोड़ना पड़ेगा। पर यह है कि कई लोगों का टारगेट होता है कि एंड में पास ही होना है उन्होंने, तो उसके लिए ये चीज़ सही है। वैसे तो आपको ज़्यादा बेहतर ये रहेगा कि आप प्रॉपरली सारा सिलेबस करें, पर एंड डेज़ में तो हम इतना नहीं कर सकते हैं। पास होने के लिए बहुत अच्छे मार्क्स जो है आप ऐसे ला सकते हो, आराम से पास हो जाओगे। बहुत बच्चे ये टेक्निक्स अपनाते हैं। तो thank you so much guys, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.